Hello friends, welcome to my YouTube channel JobSuru. दोस्तों, हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे SSC CHSL के सिलेक्शन प्रोसेस के एग्जाम पैटर्न के बारे में। इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की। तो इसमें जो है आपको पता है दो टीयर में एग्जाम होगा, टीयर वन और टीयर टू। सारे एग्जाम जो है आपके कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होंगे। टीयर वन एग्जामिनेशन जो है इसमें आपसे English language, general intelligence, quantitative aptitude और जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। 25-25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे सभी टॉपिक से। तो टोटल आपके जो है 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दो नंबर का एक क्वेश्चन होगा, यानी कि 200 नंबर का आपका ये पेपर होगा। और इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए एक घंटे का टाइम दिया जाएगा। इसके बाद आपका जो है टीयर टू होगा। टीयर टू में क्या होगा, सेशन वन और सेशन टू। सेशन वन में सेक्शन वन आपका जो कि एक घंटे का होगा, जिसमें मैथमेटिक एबिलिटीज, रीजनिंग और जनरल इंटेलिजेंस से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। 30-30 क्वेश्चन होंगे 60 नंबर के। 60 क्वेश्चन टोटल पूछे जाएंगे 180 नंबर के, यानी कि 3 नंबर का एक क्वेश्चन होगा। इसके बाद सेकंड सेक्शन जो है एक घंटे का होगा, जिसमें आपसे इंग्लिश लैंग्वेज से 40 क्वेश्चन और जनरल अवेयरनेस से 20 क्वेश्चन, टोटल 60 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 180 नंबर के। और इन सब के लिए एक एक घंटे का टाइम दिया जाएगा। इसमें सेक्शन थर्ड जो है आपका कंप्यूटर का होगा, जिसमें 15 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके लिए जो है 15 मिनट का टाइम दिया जाएगा और 3 नंबर का ये भी एक क्वेश्चन होगा। फिर आएगा सेशन टू, जिसका part A data entry operators के लिए होगा स्किल टेस्ट। इसके लिए 15 मिनट का टाइम दिया जाएगा। लेकिन जो लोग डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए अप्लाई नहीं करेंगे उनका जो स्किल टेस्ट होगा उसके लिए भी जो है 15 मिनट का टाइम दिया जाएगा। और जो लोग लोअर डिविजनल क्लर्क और जेएसए के लिए अप्लाई करेंगे उनको टाइपिंग टेस्ट देना होगा, जिसके लिए आपको 10 मिनट का टाइम दिया जाएगा। अब बात करें अगर इसके सिलेबस की, तो इंग्लिश लैंग्वेज में आपसे जो है spot the error, filling the blank, synonym, antonyms वगैरह पूछा जाएगा। इसके अलावा अगर बात करें जनरल अवेयरनेस की, तो उसमें static GK, history, culture, art सारी चीज़ें पूछी जाएंगी। तो इसके लिए मैंने सिलेबस का एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है, आप उसको देख सकते हैं। इसका फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट जो है 8/6/2023 है। आपको इससे पहले एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। और पोस्ट की बात करें तो इसमें lower divisional clerk, junior secretariat assistant की पोस्ट है, जिनका बेसिक पे 19,900 से लेकर 63,200 के बीच में होगा। और डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट है, जिसका बेसिक पे 25,000 से लेकर 81,000 के बीच होगा। और data entry operator grade A की बात करें, जिनका पे लेवल 25,500 से 81,100 के बीच में होगा। एज की बात करें तो आपकी एज जो है 18 से 27 साल के बीच होनी चाहिए। एस सी एस टी को 5 साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा, ओबीसी को 3 साल का और पीडब्ल्यूडी अनरिजर्व कैटेगरी को 10 साल का, ओबीसी पीडब्ल्यूडी को 13 साल और पीडब्ल्यूडी एससी एसटी को 15 साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। तो डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लें, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और इससे रिलेटेड कोई और जानकारी चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।